Hello friends, welcome back to my new blog. आज का ब्लॉग बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज मैं pakistanichicken बनाने वाली हूँ इन bihari स्टाइल। तो प्लीज़ गाइज, आप मेरे इस ब्लॉग को पूरा देखें और मेरा ब्लॉग पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। तो अब हम लोग ये ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। मैं और मेरे भैया मिलके ये pakistanichicken बनाने वाली हूँ इन bihari स्टाइल। मैं सारे इंग्रेडिएंट्स आपको बता देती हूँ मैंने क्या क्या यूज किया है। एक के जी chicken है, फोर टमाटर, दो सौ ग्राम टमाटर यूज किया है और, और लहसुन, हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट बना ले। और मैंने इसमें खड़ा जीरे का भी यूज किया है। और मसाले में हम लोगों ने हल्दी नहीं यूज किया है। धनिया, जीरा पाउडर, कस्तूरी मेथी, नम, नमक। सबसे पहले हम कढ़ाई को गर्म करेंगे, उसमें फोर टेबलस्पून घी डालेंगे। आप रिफाइन भी यूज़ कर सकते हैं या मस्टर्ड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग उसमें chicken को डालेंगे और chicken को फ्राई करेंगे और इसको हम लोग डाल के अच्छे से चला चलाते हैं। आप देख सकते हो ये chicken पक रहा है। अब इसमें दस मिनट के बाद जब chicken थोड़ा पक जाए तो इसमें हम लोग टमाटर को डालेंगे। टमाटर को बारीक नहीं काटना है, उसको टू पीसेस में काटना है। फिर उसमें हम लोग नमक डालेंगे कि थोड़ा टमाटर जल्दी पक जाए। आप स्वाद अनुसार नमक डाल सकते हैं। और मसाला भी मैंने एक chicken के एक के जी chicken के लिए इतने सारे मसाले यूज़ किए हैं। आप अपने स्वाद अनुसार मसाला डाल लेंगे। देखिए chicken थर्टी परसेंट पक चुका है। इसके बाद हम लोग टमाटर का ऊपर से छिलके को निकाल लेंगे। फिर टमाटर को हम लोग बारीक कर लेंगे। उसके बाद हम लोग उसको अच्छे से chicken को चला के मिक्स कर लेंगे। फिर उसमें हम, हम मैं इसमें जीरा पाउडर डाल रही हूँ। सारे मसाले को डालेंगे। ये धनिया पाउडर है, ये किचन किंग मसाला है, ये chicken masala है। अब हम लोग chicken को अच्छे से चलाएंगे, थोड़ा धीरे चलाएंगे। इस तरीके से चलाना है कि chicken टूटे ना। उसके बाद हम लोग खड़ी हरी मिर्च को डालेंगे। उसके बाद हम लोग जीरा को डालेंगे, खड़-, खड़ी जीरा को हम लोग डालेंगे। अब देखिए chicken ये फिफ्टी परसेंट पक चुका है। हम लोग फ्लेम को लो कर देंगे। उसके बाद ये हम लोग कस्तूरी मेथी डालेंगे। उसको इस तरह से डालना है कि उसका फ्लेवर आए।
अब हम लोग इस तरीके से chicken को चलाएंगे कि टूटे ना। अब इसमें हम लोग दही डालने वाले हैं। अब हम लोग दही डाल को डाल के मिक्स कर लेंगे इसको इस तरीके से। अब इसमें हम लोग रेड चिली पाउडर डालेंगे और हम लोग को chicken को इस तरीके से चलाना है कि chicken टूटे ना। अब इसमें हम लोग खड़ी धनिया पत्ता डालेंगे। अब chicken को हम लोग ढक देंगे और पकने के लिए इसको छोड़ देंगे। ये हमारा pakistanichicken बन के रेडी है। तो प्लीज़ आप भी इसे ट्राई कीजिएगा और बताइए कैसा लगे। मैं नेक्स्ट ब्लॉग होगा ट्रैवलिंग से रिलेटेड और मैं न्यू रेसिपी भी लाती रहूँगी।